ब्रेकिंग न्यूज, मारुति की न्यू इको के फोटोज हो गए हैं लीक, देखें पुराने मॉडल से कितनी अलग होगी नई वाली Eeco. New generation Eeco Diwali के आसपास लॉन्च होगी। हालाँकि लॉन्चिंग से पहले इसके नए मॉडल के एक्सटीरियर की फोटोज सामने आ चुकी हैं। दोस्तों, मारुति इको जल्दी ही नए अवतार में लॉन्च होने वाली है। कंपनी इसके मौजूदा वेरिएंट को बंद कर चुकी है। MARUTI SUZUKI इको भारतीय बाजार में बिकने वाली सबसे सस्ती सेवन सीटर कार है। ये फाइव सीटर और सेवन सीटर दोनों ही मॉडल में आती है। इसका इस्तेमाल कार्गो के लिए भी किया जाता है। कंपनी इसके पेट्रोल और सीएनजी दोनों ही मॉडलों की बिक्री करती है। कंपनी ने इको को पहली बार 2010 में लॉन्च किया था। कमर्शियल व्हीकल के तौर पर इस कार की भारी डिमांड है। इस मॉडल को बंद करने की वजह सेफ्टी भी है। इस कार को एनसीएपी के क्रैश टेस्ट में जीरो रेटिंग मिली थी। माना जा रहा है कि न्यू जनरेशन इको दिवाली के आसपास लॉन्च होगी। हालाँकि लॉन्चिंग से पहले इसके नए मॉडल के एक्सटीरियर की फोटोज हम आपके सामने लेके आ रहे हैं। ऐसे में अगर आप इस कार को खरीदने की सोच रहे हैं तो आज का वीडियो आपके लिए ही है। जान लीजिए इसके नए चेंजेस और नई कीमतों के बारे में। इसी बात पर कर दीजिए एक लाइक। तो चलिए देर नहीं करते हैं और इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारी आगे आने वाली वीडियो आप मिस ना कर जाएँ। वेल, सबसे पहले इसके डायमेंशन की बात करें तो MARUTI SUZUKI इको की लंबाई 3675 मिलीमीटर, चौड़ाई 1475 मिलीमीटर और ऊंचाई 1825 मिलीमीटर है। इसमें 2350 मिलीमीटर का व्हील बेस भी दिया गया है। मारुति टॉप स्पेक्ट वेरिएंट के तौर पर क्रिएचर कंफर्ट की एक नई रेंज जोड़ने पर फोकस कर रही है। ये इको को एक प्रीमियम पीपल मूवर के तौर पर स्थापित करने में मदद करेगा। नई इको एक फैमिली कार के रूप में भी बेहतर अनुभव देने वाली है, जबकि इसके कोर आकार को बरकरार रखा गया है। एक्सटीरियर में काफी ज्यादा चेंजेस आपको मिलने वाले हैं। नई इको की फ्रंट ग्रिल और बम्पर जैसे दूसरे कंपोनेंट्स काफी हद तक मौजूदा मॉडल के जैसे ही रहने वाले हैं। मौजूदा इको वेरिएंट की तरह ही फॉग लैंप्स को स्टैंडर्ड वेरिएंट में नहीं दिया जाएगा। साइड और रियर प्रोफाइल में ज्यादा बदलाव नहीं मिलना है आपको। अपने बॉक्सी डिजाइन और फ्लैट बॉडी पैनल के साथ मारुति इको अपनी वैल्यू पर फोकस जारी रखेगी। हालाँकि कुछ नए कलर ऑप्शंस और ग्राफिक्स इसमें मिल सकते हैं। वर्तमान Eeco model solid white, pearl midnight black, metallic silky silver, metallic glaze tanning grey और सेरुलियन ब्लू कलर्स ऑप्शन में मिलती है। अगर हम इंटीरियर की बात करें तो एक्सटीरियर की तुलना में नई इको के इंटीरियर में ज्यादा चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। इको एक पॉपुलर पैसेंजर और कमर्शियल व्हीकल है। हालाँकि इसकी मौजूदा लिस्ट काफी ज्यादा कम रखी गई है, सीमित रखी गई है। ऐसे में कंपनी नई इको के लिए इस लिस्ट में कॉम्प्रोमाइज करना चाहती है, सुधार करना चाहती है। माना जा रहा है कि इसमें अपडेट में पावर स्टीयरिंग और स्टैंड रॉक कैप्टन सीट जैसे फीचर्स मिल सकते हैं। यानी कुल मिला के इंटीरियर इसका पुरानी वाली इको से ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। इंजन और परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो फ़िलहाल ये साफ़ नहीं है कि नई इको को अपडेटेड इंजन मिलेगा या नहीं। अगर ऐसा होता है तो इंजन एफिशिएंसी ज़्यादा होने की संभावना लगाई जा रही है। अभी इको में G twelve B one point two litre petrol motor operated engine मिलता है। ये 73 पीएस की मैक्सिमम पावर और 98 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। सीएनजी पर चलने वाले पावर और टॉर्क आउटपुट 63 पीएस पर 85 न्यूटन मीटर तक गिर जाता है। इको के सभी variant five speed manual transmission मिलते हैं। पेट्रोल के लिए माइलेज 16.11 किलोमीटर पर लीटर और सीएनजी के लिए 20.88 किलोमीटर प्रति किलोग्राम है। MARUTI SUZUKI इको में पार के लिए 1196 सीसी का फोर सिलेंडर वाला G12B इंजन मिलता है। इसकी परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो इसका इंजन 6000 आरपीएम पर 46 किलोवाट की मैक्सिमम पावर और 3000 आरपीएम पर 85 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो सेफ्टी के लिहाज से इसमें कई अपडेटेड फीचर्स आपको मिल सकते हैं। उसमें driver airbag, reverse parking sensor system, EBD के साथ एबीएस, स्पीड अलर्ट सिस्टम और सीट बेल्ट रिमाइंडर शामिल हैं। नए नियम के चलते एयरबैग्स की संख्या बढ़ाई जा सकती है। मौजूदा इको में एनसीएपी के क्रैश टेस्ट में ज़ीरो रेटिंग मिली थी, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, तो इस बार सेफ्टी फीचर्स ज़्यादा हो सकते हैं। कीमत की अगर हम बात कर लें तो इसकी कीमत भी काफ़ी ज़्यादा किफ़ायती रहने वाली है। स्टार्टिंग प्राइस इसका रहने वाला है मात्र दो लाख छियासी हज़ार रुपए, जो कि बढ़ते हुए मॉडल के साथ और ज़्यादा हो सकता है। आपको कैसी लगी है ये कार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो कर दीजिए शेयर और चैनल को subscribe. Thank you for watching.